हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं fungi के बारे में, ठीक है? fungi और इट्स जनरल कैरेक्टर। हम पढ़ेंगे fungi क्या होती है और उसके जनरल कैरेक्टर्स क्या होते हैं, ठीक है? सबसे पहले हम देखेंगे फंगस। जो नेम फंगस जो लिया गया है उसका क्या मतलब है, वो कहाँ से लिया गया है? वो लैटिन वर्ड से लिया गया है और उसका मतलब होता है मशरूम, ठीक है। Fungi are achlorophyllous and heterotrophic thallophytes. जो fungi होती है वो क्या होती है? ए क्लोरोफिलस होती है। दैट मीन्स उसमें क्या होता है? क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, ठीक है। हिटरोट्रॉफिक मतलब कि अगर क्लोरोफिल एब्सेंट है तो ऑब्वियस सी बात है वो क्या होंगी? हिटरोट्रॉफिक होंगी, यानी कि अपना वो फूड क्या करेंगी, खुद से नहीं बना सकते हैं। वो फूड अपना कहाँ से लेंगे? एब्जॉर्प्शन के थ्रू लेंगे, वो अपना फूड खुद सिंथेसाइज नहीं कर सकते। थैलोफाइट्स मीन्स उनकी जो बॉडी होती है वो क्या होती है? थैलॉइड लाइक होती है, ठीक है, थैलस लाइक होती है। जो प्लांट बॉडी होती है फंगस की वो डिफ्रेंशिएटेड होती है किस पे? थैलस पे, hyphae पे और mycellium पे। यानी कि जो प्लांट बॉडी होती है फंगस की वो कैसे होती है? थैलॉइड होती है अगर हम ओवरऑल देखें। फिर उस पर क्या होते हैं, वो जो थैलस होता है वो किससे मिलके बना होता है? hyphae और mycellium से, ठीक है। hyphae एक रूट लाइक structure हो गया और mycellium जब बहुत सारी hyphae मिलती हैं तो वो क्या बनाती है? एक mycellium बनाती है। अगर हम देखें इस पर तो देखो ये क्या हो गया, ये कोई भी ऐसे अनऑर्गेनाइज्ड बॉडी होगी तो उसको हम क्या बोलेंगे? थैलॉइड। क्या बोलेंगे उसको हम? थैलॉइड बोलेंगे या फिर उसको हम बोलेंगे थैलस है वो, ठीक है। अब जो फंगस का जो थैलस होता है वो किससे मिलके बना होता है? hyphae और mycellium से मिलके बना होता है, ठीक है। hyphae और mycellium से मिलकर बना होता है। तो hyphae और mycellium को हम कैसे देखेंगे? जो एक रूट लाइक structure मान लो, ठीक है, ऐसे करके बहुत सारे hyphae mycellium मिलेंगे तो वो क्या बनाएंगे? एक थैलॉइड फंगस की बॉडी बनाएंगे। अगर हम एक ही ये इस चीज इतने एरिया की बात करें हम, तो इसको हम बोलेंगे क्या है? ये hyphae है। ये क्या है? hyphae है। अगर हमने इस पूरे को बना की बात करें, इस बहुत सारे hyphae मिलके क्या बनाते हैं? एक mycellium बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एक mycellium बनाते हैं। समझ में आ गया? जो फंगस की प्लांट बॉडी होती है वो क्या होती है? थैलॉइड होती है, अनऑर्गेनाइज्ड होती है। वो थैलॉइड बॉडी किससे मिलके बनी होती है? hyphae और mycellium से मिलके बनी होती है। hyphae क्या हो गया? जब हम एक माइसी-, mycellium की एक पार्ट की जब हम बात करते हैं उसको हम बोलते हैं hyphae, और बहुत सारे hyphae क्या मिलके क्या बनाते हैं? mycellium का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है।
ठीक है, अब हम देखते हैं the study of mycology fungi is known as mycology. जो फंगस की जो स्टडी होती है उस स्टडी को, उस साइंस को हम बोलते हैं माइकोलॉजी, और जो उसकी स्टडी करता है दैट मीन जो साइंटिस्ट होता है उसको हम बोलते हैं माइकोलॉजिस्ट। ठीक है, at present 5100 genera and more than 50,000 species of fungi are known. अभी तक 5100 जेनरा fungi के नोन हैं और 50,000 से ज़्यादा उसकी स्पीसीज नोन हैं। जो fungi होती है वो वैरायटी ऑफ हैबिटेट में ग्रो करती है, इसीलिए हमें उसमें क्या देखी जाती है, diversity in their form, structure, plant body, physiological process and methods of reproduction. जो फंगस है वो एक पर्टिकुलर जगह पे सीमित नहीं है, ठीक है, वो एक पर्टिकुलर हैबिटेट पे सीमित नहीं है, उसकी क्या है, ग्रो करने की जो वैरायटी है वो बहुत डाइवर्स है। इसीलिए अगर वो किसी एक पर्टिकुलर जगह पे ग्रो हो रही है तो उसका body forms, structure और जो फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है वो उस हिसाब से होंगी। फिर अगर वो दूसरे हैबिटेट में ग्रो कर रही हैं तो उसकी बॉडी फॉर्म, उसके structure, उसकी फिजियोलॉजिकल प्रोसेस वो सब उस हिसाब से होंगी। ठीक है, तो इसीलिए डिफरेंट हैबिटेट में ग्रो करने की वजह से उनकी क्या होती है, स्ट्रक्चर्स और उनके जो प्लांट की फॉर्म, प्लांट बॉडी फॉर्म है, फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है, वो क्या होती है, सब डिफरेंट होती हैं। ठीक है, they are cosmopolitan in distribution. Cosmopolitan का मतलब क्या है, वर्ल्ड वाइड इन डिस्ट्रीब्यूशन, वो आसानी से कहीं पे भी हमें फंगस मिल सकती है। जो उनकी प्लांट बॉडी होती है वो क्या होती है, ब्रांच्ड होती है, फिलामेंटस होती है। ये मैंने बताया था अभी, ब्रांच्ड फिलामेंटस, उसको क्या बोलेंगे हम, hyphae बोलेंगे। और hyphae मिलके क्या बनाते हैं, नेट लाइक structure बनाते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, mycellium. ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, mycellium बोलते हैं। hyphae क्या होते हैं, hyphae are aseptate. Hyphae क्या होते हैं, aseptate होते हैं, सीनोसिटिक होते हैं। aseptate सीनोसिटिक मतलब ये देखो, ये जो hyphae है, ये हमारा जो ब्रांच्ड structure है, ठीक है, ये जो हमारा ब्रांच्ड structure है, मान लो ये हमारा hyphae है जो, ये क्या होगा अगर इसमें सेप्टा एब्सेंट है, सेप्टा मतलब ये डिवीजन, यहाँ पे ऐसा करके ये सेप्टा अगर एब्सेंट है, ये सेप्टा यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, ये सेप्टा यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, तो उसको हम बोलेंगे aseptate fungi. क्या बोलेंगे उसको हम, aseptate, aseptate fungi, aseptate hyphae भी बोल सकते हैं उसको हम। ठीक है, क्या बोलेंगे उसको हम, aseptate hyphae. अगर उसमें क्या है, सेप्टा अगर एब्सेंट है, इसमें क्या है, सेप्टा एब्सेंट है, ठीक है। अगर सेप्टा प्रेजेंट होता है, यहाँ पे, यहाँ पे सेप्टा है, यहाँ पे सेप्टा है, यहाँ सेप्टा है, यहाँ सेप्टा है, अगर सेप्टा प्रेजेंट है तो उसको हम बोलते हैं septate fungi. क्या बोलते हैं उसको हम, septate fungi या फिर septate hyphae. उसकी hyphae में क्या है, सेप्टा प्रेजेंट है। सेप्टा मतलब डिवीजन हो गया, ठीक है, सेप्टा मतलब क्या हो गया, डिवीजन, सेप्टा प्रेजेंट है, ठीक।
Hyphae are aseptate and coenocytic. अगर aseptate है तो उसका मतलब क्या है, वो सीनोसिटिक है। सीनोसिटिक का मतलब यही है कि वहाँ पे क्या है, सेप्टा क्या है, एबसेंट है। ये हमें जनरली कहाँ देखने को मिलता है, फाइकोमाइसीट्स में। फाइकोमाइसीट्स जो लोअर fungi है, ठीक है, फाइकोमाइसीट्स। और septate, अगर hyphae में septate है, सेप्टा प्रेजेंट है तो क्या यूनिसेप्टेट है या बाईसेप्टेट है या फिर मल्टी न्यूक्लिएट है, वहाँ या तो फिर वहाँ पे क्या है, एक सेप्टा के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट हैं। यूनिसेप्टेट होगी, बाइसेप्टेट होगी या और मल्टी न्यूक्लिएटेड होगी। मल्टी न्यूक्लिएटेड hyphae हमें कहाँ देखने को मिलते हैं, हायर फंजाइज में देखने को मिलते हैं। एस्कोमाइसीट, बेसिडियोमाइसीट्स में, ड्यूट्रोमाइसीट्स में हमें ये देखने को मिलते हैं, ठीक है। नाउ दस, अब जो हमने सेप्टा के बारे में पढ़ा कि अगर hyphae में सेप्टा प्रेजेंट है या एबसेंट है तो हम उसे aseptate और septate hyphae बोलेंगे। अगर सेप्टा प्रेजेंट है, the septa usually have simple pore. Septa present है तो hyphae में अगर सेप्टा प्रेजेंट है तो क्या होगा, फंगस को जो भी न्यूट्रिएंट हैं एक फंग एक सेल से दूसरे सेल में जाने के लिए उसे क्या चाहिए, सेप्टा में क्या चाहिए, पोर्स होनी चाहिए अगर सेप्टा प्रेजेंट है तो, ठीक है। तो जनरली क्या होता है, सिंपल पोर्स प्रेजेंट होते हैं। बट इन बेसिडियोमाइसीट्स, ये ध्यान में रखना, जो बेसिडियोमाइसीट्स क्लास के मेंबर्स होते हैं उनके सेप्टा में स्पेशल टाइप के पोर्स प्रेजेंट होते हैं, उनको हम बोलते हैं डोलीपोर, ठीक है। और उस सेप्टा को बोलेंगे जिसमें डोलीपोर प्रेजेंट होगा, उस सेप्टा को हम बोलेंगे डोलीपोर सेप्टा, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, सेप्टल पोर कैप भी बोलता है। यहाँ पे क्या होता है, on both sides of the dolipore double membranous structure एक प्रेजेंट होता है, उसको हम बोलते हैं पेरेंथोसोम, जो क्या है, एक ब्रैकेट लाइक structure बनाता है। देखो इसमें समझेंगे हम, मान लो ये क्या है हमारा, ये एक hyphae है हमारी, ठीक है, ये hyphae है हमारी, ये ब्रांच्ड hyphae है। तो यहाँ पे क्या है, सेप्टा अगर प्रेजेंट है तो एक सेल से दूसरे सेल में न्यूट्रिएंट पहुँचने के लिए यहाँ पे क्या होना चाहिए, पोर्स का प्रेजेंट होना ज़रूरी है ना। तो जनरली ये हम देखते हैं कि सारी fungi में क्या होता है, सिंपल पोर्स प्रेजेंट होते हैं, जिसकी हेल्प से यहाँ का न्यूट्रिएंट यहाँ पास हो जाएगा, यहाँ का न्यूट्रिएंट यहाँ पास होगा। बट बेसिडियोमाइसीट्स के मेंबर्स में क्या होता है, यहाँ पे एक स्टेप स्पेशल टाइप का पोर प्रेजेंट होता है, जिसको हम बोलते हैं डोलीपोर। क्या बोलते हैं जिसको हम, डोलीपोर, ठीक है। वो ऐसा पोर होता है कि हमें किसकी तरह लुक देता है, एक ब्रैकेट की तरह लुक देता है, ऐसे ऐसे एक क्या होता है, पोर प्रेजेंट होता है, इसको हम बोलते हैं डोलीपोर। और इस सेप्टा को बोलते हैं हम डोलीपोर सेप्टा। और इसको हम जो ब्रैकेट लाइक structure जो ये बनाता है, इसको हम बोलते हैं पेरेंथोसोम। क्या बोलते हैं इसको हम, पेरेंथोसोम, ठीक हो गया।
डोलीपोर सेप्टा समझ में आ गया, ये है हमारा एक ब्रैकेट लाइक structure जो बनता है उसको हम बोलते हैं डोलीपोर और पैरेंथोसोम। और ये कहाँ देखने को मिलता है, कौन सी क्लास के fungi में देखने को मिलता है, बेसिडियोमाइसीट्स में। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप नोट कर लीजिए या फिर याद रखना, ठीक है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तक हमने पढ़ा उसके क्या, उसके सेप्टा के बारे में, fungi के सेप्टा के बारे में। अब हम पढ़ेंगे जो fungi की जो सेल वॉल होती है, the main component of the cell wall of fungal cellulose is fungal cellulose और also known as chitin. Main जो फंगल की जो सेल वॉल होती है, fungi की जो सेल वॉल होती है, वो किससे मिलकर बनी होती है, काइटिन, जिसको हम फंगल सेल्यूलोज भी बोलते हैं, ठीक है। जो लोअर fungi होती है, जनरली जो मेंबर्स होते हैं ऊमाइसीट्स के, अभी हम पढ़ेंगे ऊमाइसीट्स में के मेंबर्स में कौन कौन होते हैं, उनकी लाइफ साइकिल्स के बारे में, ठीक है। <clears throat> उनकी जो सेल वॉल होती है वो किससे मिलके बनी होती है, सेल्यूलोज और ग्लूकेन, ठीक हो गया। <clears throat> अब जो hyphae होते हैं वो hyphae क्या होते हैं, होमोकैरियोटिक भी हो सकते हैं और हिटेरोकैरियोटिक भी हो सकते हैं, हैप्लॉइड भी हो सकते हैं, डाइकैरियोटिक भी हो सकते हैं और डिप्लॉइड भी हो सकते हैं। कैसे, अभी हम देखेंगे। hyphae क्या रहा है, वो hyphae क्या है हमारा, जो न्यूट्रिएंट को क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब करने में हेल्प कर रहे हैं, ठीक। वो hyphae, hyphae कैसे हो सकते हैं, होमोकैरियोटिक, हिटेरोकैरियोटिक, हैप्लॉइड, डिप्लॉइड, ठीक। होमोकैरियोटिक का मतलब क्या हो गया, ये हमारी hyphae है, ठीक है। होमोकैरियोटिक, ये hyphae क्या हो सकती है, होमोकैरियोटिक भी हो सकती है, बोल रहा है वो। होमोकैरियोटिक मतलब ये hyphae में सेम टाइप के क्या है, न्यूक्लियस प्रेजेंट है, ठीक। हेटेरोकैरियोटिक कब कहेंगे इसको हम, जब यहाँ पे क्या होगा, हेटेरोकैरियोटिक हम तब कहेंगे जब यहाँ पे क्या होगा, डिफरेंट टाइप के न्यूक्लियस, एक न्यूक्लियस ऐसा है, एक न्यूक्लियस ऐसा है, हेटेरोकैरियोटिक, ठीक है। फिर वो बोला हैप्लॉइड, जब यहाँ पे क्या होंगे, N number of cells present होंगे तो हैप्लॉइड हो गया। डिप्लॉइड का बोलेंगे यहाँ पे two N number of cells present. Basidiomycetes में हम देखने को, हमें देखने को मिलेगा कि वहाँ पे क्या होता है, टू एन hyphae हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। डाइकैरियोटिक भी हमारा क्या हो गया, डाइकैरियोटिक में क्या हो गया हमारा, ये सेम टाइप, ये, ये सेम और ये सेम न्यूक्लियस, ठीक है। होमोकैरियोटिक में हमें सिर्फ एक ही टाइप का न्यूक्लियस देखने को मिलेगा एक सेल में, hyphae में यहाँ पे सेप्टेशन हो जाएगा और एक सेल एक न्यूक्लियस में देखने को, एक सेल एक hyphae के सेल में, एक न्यूक्लियस एक hyphae के सेल में देखने को मिलेगी। हेटेरोकैरियोटिक में एक ही के अंदर हमें दो देखने को मिलेंगे एक सेल में ही, दो डिफरेंट डिफरेंट न्यूक्लियस। डाइकैरियोटिक मतलब एक सेल के अंदर ही दो न्यूक्लियस प्रेजेंट है सेम वाले, ठीक है। ये हो गया हमारा होमोकैरियोटिक, हेटेरोकैरियोटिक, डाइकैरियोटिक। और हैप्लॉइड अगर उनका नंबर क्या है, एन नंबर ऑफ सेल्स हैं, सेल का नंबर क्या है, एन है, तो वो क्या हो जाएगा हैप्लॉइड। और डिप्लॉइड वो होंगे जहाँ पे two N number of cells present होंगे। देखो जो हायर fungi होती है, हायर fungi में कौन कौन से आते हैं, वो मेंबर्स आते हैं जो एस्कोमाइसीट्स क्लास में आएंगे, बेसिडियोमाइसीट्स में आएंगे और ड्यूटेरोमाइसीट्स में आएंगे। उनकी लाइफ साइकिल में इमोटाइल स्टेज मिलती है, मतलब वहाँ पे मोटाइल स्टेज क्या होती है, एब्सेंट होती है। जो उनके स्पोर्स होंगे उनमें क्या होगा, flagella क्या होगा, एब्सेंट होगा, या वहाँ पे मोटाइल स्टेज क्या होती है, एब्सेंट होती है, ठीक। बट जब हम लोअर fungi के केस में देखते हैं तो वहाँ पे जो रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं, जो गैमेट्स होते हैं, जो जूस्पोर्स, सेक्सुअल जूस्पोर्स होते हैं, वो क्या होता है, फ्लैजिलेटेड होते हैं। या तो उनमें यूनि या वो यूनिफ्लैजिलेट होंगे या फिर वो बायफ्लैजिलेट होंगे। समझ में आ गया? जो हायर fungi होती है वो उनकी लाइफ साइकिल में मोटाइल स्टेज जो होती है वो क्या होती है, एब्सेंट होती है। Whereas in lower fungi जो मोटाइल स्टेज होती है वो क्या होती है, प्रेजेंट होती है, ठीक है।
जी ले अपनी ज़िंदगी।
अब जो flagella होंगे, जो जिसकी हेल्प से क्या होगा, fungi की लाइफ साइकिल में मोटाइल स्टेज प्रेजेंट होगी, ठीक है। flagella की हेल्प से वो क्या करेंगे, जूस्पोर्स या फिर गैमेट्स जो होते हैं वो क्या करेंगे, स्विम करेंगे, ठीक है, वाटर में। तो जो flagella होता है वो टू टाइप्स के होते हैं, विपलेस और tinsel, ठीक है। विपलेस flagella को हम क्या बोलते हैं, acronematic flagella भी बोलते हैं, ठीक है, acronematic. और tinsel flagella को बोलते हैं हम pantanematic flagella, ठीक है। विपलेस और जो acronematic flagella है वो क्या होता है, स्मूथ होता है और उनका जो अरेंजमेंट होता है नाइन प्लस टू ऑर्गेनाइजेशन में उनका अरेंजमेंट होता है। और tinsel जो flagella होता है pantanematic, उसमें क्या होता है, माइन्यूट हेयर लाइक मेस्टिगो नीम्स होते हैं, ठीक है, मेस्टिगो नीम्स प्रेजेंट होते हैं उनकी सरफेस पे। हम देखेंगे जैसे ये हमारा कोई जूस्पोर है, इस पे क्या है, ये flagella प्रेजेंट है, ये क्या है इसका, ये क्या है इसका flagella प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये क्या होगा, विपलेस के केस में क्या होगा, ये जो flagella होगा ये क्या होगा, स्मूथ होगा, ठीक है। ये किस केस में होगा, विपलेस flagella के केस में क्या होगा, ये क्या होगा, स्मूथ होगा। जो इसका flagella है वो क्या होगा, स्मूथ होगा। बट tinsel, tinsel दूसरा flagella का जो टाइप है उस केस में क्या होगा, ये जो जूस्पोर है इसका जो ये flagella है ये क्या होंगे, इसमें हेयर लाइक क्या प्रेजेंट होंगे, मेस्टिगो मीन्स, ठीक है। ये हेयर लाइक structure यहाँ पे इनमें क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। दोनों में डिफ्रेंशिएट करने का तरीका पता चल गया। tinsel में क्या होंगे, हेयर लाइक structure प्रेजेंट होंगे flagella के सरफेस पे, और विपलेस में क्या होंगे, जो flagella होंगे वो क्या होंगे, स्मूथ होंगे। कैसे होंगे, स्मूथ, उनकी सरफेस क्या होगी, स्मूथ होगी, ठीक है। ये क्या हमारे जूस्पोर हैं, क्या है ये, जूस्पोर्स, ठीक। अब देखो, अब हमने पढ़ लिया hyphae क्या है, hyphae में सेप्टेशन कैसे होते हैं, किस किस तरीके से hyphae में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, होमोकैरियोटिक है hyphae, डाइकैरियोटिक है, हेटेरोकैरियोटिक है। फिर हमने flagella पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे कि hyphae जो है वो क्या करती है, हायर fungi में hyphae क्या करती है, अपने आप को मॉडिफाई कर लेती है। hyphae क्या कर लेती है, अपने अंदर कुछ मॉडिफिकेशन को एडवांस मॉडिफिकेशन को क्या कर लेती है, अपने बॉडी के अंदर एक्वायर कर लेती है, अपनी hyphae को क्या कर लेती है, थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेती है ताकि वो और अच्छे फंक्शन परफॉर्म कर सके। तो अब हम ये पढ़ेंगे कि hyphae के जो मॉडिफिकेशन है उनके कौन-कौन से फॉर्म्स हैं। पहला है Prosenchyma. Prosenchyma में क्या होता है, hyphae lie parallel to one another, they unite to form a loosely interwoven structure. इसमें क्या होता है, hyphae एक दूसरे के क्या होती है, पैरेलली क्या होती है, अरेंज हो जाती है और एक लूजली इंटरवोलन structure बनाती है, उसको हम बोलते हैं प्रोसेनकाइम। Pseudo parenchyma, pseudo parenchyma भी एक hyphae का मॉडिफाइड फॉर्म है। वो क्या करता है, उस पर क्या होता है, जब hyphae यहाँ पे क्या है, लूजली अरेंज थे, लूजली इंटरवोलन थे, ये Pseudo parenchyma में क्या होता है, ये क्या होता है, क्लोजली इंटरविंग्ड हो जाता है, टाइट एक structure बनाते हैं, पैरेन्काइमेटस टिश्यू की तरह जो हमें दिखता है उसको हमने नाम दे दिया Pseudo parenchyma. ठीक है, नाम से पता चला स्यूडो मीन्स फॉल्स पैरेन्काइमा, जो फॉल्स पैरेन्काइमा की तरह लगेगा हमें तो उसको हम क्या बोलते हैं, Pseudo parenchyma. थर्ड है हमारा Rhizomorph. Rhizomorph क्या है, रूट की तरह दिखता है हमें, थिक स्ट्रैंड और root like aggregation of somatic hyphae. जब hyphae मिलके एक थिक रूट लाइक structure बनाते हैं तो उससे हम क्या बोलते हैं, Rhizomorph. और Rhizomorph के पास इतनी हायर इन्फेक्शन कैपेसिटी होती है कि वो हायर प्लांट्स को भी क्या कर सकती है, इन्फेक्ट कर सकती है। देखो ये structure जो है हमारा Rhizomorph का structure है। यहाँ पे hyphae क्या है, इतने टाइटली अरेंज्ड हो जाती है कि वो कैसा structure बनाती है, एक रूट लाइक structure बनाती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, Rhizomorph. देखो बच्चों, जो नेक्स्ट मॉडिफिकेशन है fungal hyphae का वो है sclerotium. ठीक है, स्क्लूरिशियम भी बोलते हैं, sclerotium भी बोलते हैं इसको। ये क्या है, कॉम्पैक्ट ग्लोब्यूज structure है, जो क्या होता है, hyphae जब एग्रीगेटेड फॉर्म में हो जाती है, कॉम्पैक्ट ग्लोब्यूज लाइक structure बनाती है, उसको हम बोलते हैं sclerotium. क्या बोलते हैं उसको हम, sclerotium बोलते हैं। और ये जो structure है ये हाईली इन्फेक्शियस structure है और ये सेवरल ईयर्स तक क्या रह सकता है, सर्वाइव कर सकता है। ठीक है, अपनी रेस्टिंग स्टेज में hyphae क्या करती है, इस sclerotium के फॉर्म में रह सकती है और फिर सेवरल ईयर्स के बाद भी उसके अंदर ये कैपेसिटी होती है कि वो क्या कर सके, इन्फेक्शन कॉज कर सके। ठीक है, ये है हमारा डायग्राम sclerotium का, ये देखो। ठीक है, ये क्या है, प्लांट्स में हमें क्या देखने को मिलेगा, बीच में ग्लोब्यूल, ग्लोब्यूलर structure देखने को मिलेगा डार्क कलर का, और हाईली उसमें hyphae क्या होंगे, हाई टाइटली बाउंड फॉर्म में होंगे। ठीक है, हमें देखने को मिलता है ब्रासिक, ब्रेसिका, जो राई की जो फसल होती है उसमें हमें sclerotium देखने को मिलता है। ठीक है, जो टाइटली कॉम्पैक्ट structure बनाते हैं, ये क्या है हमारा sclerotium है। ठीक हो गया।
देखो नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट मॉडिफाइड फॉर्म जो है hyphae का वो है Appressorium. Appressorium में क्या होता है, जो टर्मिनल लोब होता है hyphae का, ठीक है, जो टर्मिनल लोब होता है hyphae का वो क्या बनाता है, एक स्वेलन structure बनाता है, उसको हम बोलते हैं Appressorium. एक गांठ टाइप की जो लगती है हमें देखने में, जब हम माइक्रोस्कोप में देखेंगे, ये सारे structure हमें तभी देखने को मिलेंगे जब हम माइक्रोस्कोप में देखेंगे, ठीक है। तो Appressorium में क्या दिखता है हमें, जो टर्मिनल लोब होता है वो क्या होगा, स्वेलन होगा, एक गांठ टाइप की दिखेगी। उस जो कहाँ से निकलेगा, जर्म ट्यूब। जब स्पोर गिरता है किसी स्विचेबल सबस्ट्रेटम में, स्पोर गिरेगा, स्पोर क्या बनाएगा, जर्म ट्यूब बनाएगा। तो उसी टाइम पे क्या होगा, एक जो टर्मिनल जहाँ से जर्म ट्यूब डेवलप हो रही होगी आगे को, वहाँ पे से, वहाँ पे क्या दिखेगा हमें, एक स्वेलन structure दिखेगा, उसको हम बोलते हैं Appressorium. ये जनरली कौन से फंगस में देखने को मिलता है, पैरासिटिक fungi, फंजस, फंगस जो है उनके केस में हमें क्या देखने को मिलता है, Appressorium देखने को मिलता है। पाउडरी मिल्ड्यू, जो फंगस, पैरासिटिक फंगस जो डिजीज़ कॉज करती है, कौन सी, पाउडरी मिल्ड्यू की जो डिजीज़ कॉज करती है, उस केस में हमें Appressorium देखने को मिलता है, ठीक है। ये देखो, ये है हमारा Appressorium का structure, ठीक है। ये क्या है, स्पोर है, ये जर्म ट्यूब जर्मिनेट हो रही है और वहाँ पे एक क्या बना रही है, स्वेलन structure बना रही है, जिसको हम बोलते हैं Appressorium, ठीक है। और फिर Appressorium आगे को बढ़ता है तो इन्फेक्शियस hyphae डेवलप करता है, और यहाँ पे से क्या होगा, ये यहाँ जो भी प्लांट का न्यूट्रिएंट होगा उस सबको क्या कर लेगा, सक कर लेगा, ठीक है। ये क्या हमारा Appressorium. नेक्स्ट है हमारा Haustoria, जो लास्ट फॉर्म है मॉडिफाइड hyphae की वो है Haustoria. ये क्या है, इंट्रा इंट्रासेल्यूलर एब्जॉर्बिंग structure है, ठीक है। सेल के अंदर बनेगा ये structure, जिस भी होस्ट प्लांट में ये इन्फेक्शन कॉज करेगा उस सेल के अंदर ये structure बनेगा, उसको क्या बोलते हैं हम, Haustoria. ये क्या है, एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बनाता है। Hyphae क्या करता है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बनाती है, उसको हम बोलते हैं Haustoria, ठीक है। ये नॉब लाइक भी हो सकता है, इलोंगेटेड भी हो सकता है, फिंगर लाइक भी हो सकता है, जनरली फिंगर लाइक structure बनाती है। ये देखो, ये है हमारा Haustoria, ठीक है। ये क्या है हमारा, ये नहीं, ठीक है, ये Sclerotium की बात नहीं कर रहा है, ये हमने पढ़ लिया है। ये क्या है हमारी hyphae है, ये क्या कर रहा है इसने सेल के जब अंदर जाती है, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं इंट्रासेल्यूलर structure. Haustoria क्या है, इंट्रा, ये जो सेल है, प्लांट की सेल है, होस्ट की जो सेल होगी उसके अंदर जाके कैसा structure बनाती है, फिंगर लाइक structure बनाती है, ताकि ये क्या कर सके, यहाँ से एब्जॉर्ब कर सके, ठीक है, उसको हम बोलते हैं Haustoria.